तो guys welcome to our YouTube channel. तो देखिए, मैं आपका दोस्त अभय आज आप लोगों के साथ लेकर आया हूँ वीडियो जिसमें आज हम देखने वाले हैं जो B.Com Hons रेगुलर वालों का Microeconomics का पेपर हुआ था उसके कंप्लीट सॉल्यूशन। ये आएगा वीडियो का पार्ट वन जिसमें मैंने कुछ क्वेश्चंस के आंसर दे रखे हैं। वीडियो का पार्ट टू भी बहुत जल्द आप लोगों के सामने होगा। तब तक आप इससे जितने क्वेश्चन इसमें कवर हो रखे हैं उतने क्वेश्चनों को कवर कर लें। बिना देरी के शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना करा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। तो चलिए अब शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। इसमें सिर्फ मैंने आंसर आंसर दिखा रखे हैं। क्वेश्चन पेपर की वीडियो एक मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूँ, उसमें कंप्लीट क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस हमने कर रखा है। तो देखिए, पहले आएगा सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन के बी पार्ट का आंसर। इसमें बोला था प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व की शेप कैसी होती है और वो कॉन्केव ही क्यों होता है, ये बताना था। तो the slope of production possibility curve is marginal opportunity cost which refers to addition sacrifice a firm make when they shift resource and technology from production of one commodity to another. Production possibility का कर्व किस चीज़ पर डिपेंड करता है? मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पर डिपेंड करता है, जो कि क्या होती है, एक फर्म किसी दूसरी यूनिट को प्रोड्यूस करने के लिए एक पिछली वाली यूनिट का कितना पार्ट सेक्रीफाइस करती है, उसे हम कहते हैं marginal opportunity cost. Since resources are use specific, therefore every time when one more unit of commodity produced, more unit of other commodity sacrifice. क्योंकि रिसोर्सेज हमारे पास लिमिटेड है एक तरीके से, तो जितनी हमें एक की ज़्यादा यूनिट बनानी होगी दूसरी की उतनी यूनिट को कम करना पड़ेगा। That result in increasing marginal cost which leads to concave shape of PPC. और इसी की वजह से जो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व होता है उसकी शेप कैसी हो जाती है, कॉन्केव हो जाती है। फॉर्मूला होता है मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट को कैलकुलेट करने का, loss of output of Y upon gain of output of X. If marginal opportunity cost of good Y in term of good X is constant then PPC will be straight line. अगर कोई कभी ऐसा होता है कि जो मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है गुड वाई की in term of good X के, वो कांस्टेंट हो जाती है, तो फिर वो पीपीसी कैसा होगा, स्ट्रेट लाइन होगी पीपीसी कर्व की। ठीक है, नेक्स्ट है सेकंड के ए पार्ट का आंसर। ये बोला गया था कि हमेशा क्या जो प्राइस सीलिंग होती है उसकी वजह से मार्केट के आउटकम में चेंजेस आते हैं, तो इसका आंसर है maximum price ceiling refers to maximum price of a commodity that seller can charge from buyer. ये सबसे पहले मैक्सिमम प्राइस सीलिंग के बारे में बता रखा है क्या होता है। तो मैक्सिमम प्राइस जो कि एक सेलर बायर से चार्ज कर सकता है वो कहलाता है price ceiling. The government fix this price to lower than To be lower than equilibrium market price so that commodity remain within reach of poorer section of the society. Government price ceiling क्यों फिक्स करती है? क्योंकि जिससे जो पुअरर सेक्शन है सोसाइटी का उसे भी ये गुड्स अवेलेबल हो सके। When price ceiling is lower than equilibrium price, there is likely to excess demand leading to shortage of commodity. जब प्राइस इक्विलिब्रियम लेवल से भी कम हो जाएगा तो क्या होगा, डिमांड ज़्यादा बढ़ जाएगी और जो सप्लाई हैगी वो उसकी शॉर्टेज आ जाएगी। A gap emerge between market demand and market supply, और मार्केट डिमांड और मार्केट सप्लाई के बीच में एक गैप आ जाएगा। This may lead to black marketing of product, और इससे क्या होने लगेगा, जो प्रोडक्ट है उसकी ब्लैक मार्केटिंग होने लगेगी। As a result, consumer who are willing to pay higher price than price ceiling will go without some unit of this commodity. फिर जो लोग हायर प्राइस देने के लिए भी तैयार होंगे उन्हें भी ये गुड्स अवेलेबल नहीं हो पाएंगे और उन्हें उसकी कुछ ही यूनिट मिल पाएंगी। And, and in this way price ceiling always change in market outcome, और इस तरीके से ये मार्केट के आउटकम को चेंज कर देता है हमेशा। सेकंड के बी पार्ट का कुछ सॉल्यूशन है वो एक न्यूमेरिकल था। देखिए इसमें सबसे पहले इक्विलिब्रियम प्राइस और क्वांटिटी के बारे में पूछा था कि इक्विलिब्रियम प्राइस क्या होगा, इक्विलिब्रियम क्वांटिटी क्या होगी। आपको दो इक्वेशन दी थी, क्वांटिटी डिमांड क्वांटिटी सप्लाइड की। उन दोनों को आपने इक्वल पुट करा, पी की वैल्यू हंड्रेड आ गई, पी की वैल्यू हंड्रेड आ गई, उसे पुट करा तो क्यू की वैल्यू हंड्रेड आ गई, ठीक है। फिर था अगर गवर्नमेंट ने फिफ्टीन रुपीज पर यूनिट का टैक्स इंपोज कर दिया तो गवर्नमेंट का टैक्स रेवेन्यू क्या होगा ये निकालना था। तो देखिए जो हमारे उसके लिए हमें एक न्यू डिमांड की इक्वेशन दी थी, तो जो न्यू डिमांड की इक्वेशन दी थी और ओल्ड सप्लाई की इक्वेशन है उन दोनों को हमने इक्वल पुट करा। जैसे इक्वल पुट करा हमारे पास क्या निकल के आया, क्वांटिटी निकल के आई कि हम 90 यूनिट सोल्ड कर रहे हैं, और जैसे 90 यूनिट सोल्ड कर रहे हैं तो एक यूनिट पर पंद्रह रुपए का टैक्स था, उसे हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो थर्टीन हंड्रेड फिफ्टी हमारा टैक्स रेवेन्यू का आंसर आ गया। फिर आएगा थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन का मैं हमें क्रॉस इलास्टिसिटी फाइंड करने के लिए बोला था। क्रॉस इलास्टिसिटी का फॉर्मूला होता है percentage change in demand of A upon percentage change in price of B. First हैगा जेल पेन और बॉल पॉइंट पेन की हमें निकालनी थी क्रॉस इलास्टिसिटी, तो यही फॉर्मूला परसेंटेज निकालने के लिए हमें क्या करना होता है, change upon quantity of ball pen upon quantity of ball pen upon में change of price of gel pen upon में प्राइस ऑफ जेल पेन। ये करा हमने, वैसे हमारे पास निकल के आंसर आ गया प्लस का जीरो पॉइंट टू फाइव। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि ये दोनों एक परफेक्ट सब्सटीट्यूट गुड्स हैं, ठीक है। सेकंड है जेल पेन और रिफिलिंग की क्रॉस इलास्टिसिटी निकालनी थी, तो उसी फॉर्मूले से हमने निकाली तो हमारे पास वैल्यू निकल के आई माइनस के जीरो पॉइंट फोर सिक्स सेवन। इससे पता लगता है कि ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स हैं। फिर थर्ड के बी पार्ट का आंसर हैगा tax incidence defined as actual burden that each transaction participant share cannot be mandated by law but depend upon respective elasticity of both supply and demand on taxed product. Tax incidence क्या होता है, मतलब जो टैक्स का बर्डन है वो दोनों पार्टीज पर पड़ता है और ये कोई लॉ नहीं बताता कि किस पार्टी को कितना टैक्स देना है, ये डिपेंड करता है इलास्टिसिटी क्या है डिमांड और सप्लाई की। ओनली if either demand और supply was either completely elastic और कंप्लीटली इनइलास्टिक।
will be tax burden full entirely on either the seller और the buyer. अगर डिमांड या सप्लाई की प्राइस इलास्टिसिटी होती है या प्राइस इनइलास्टिक होती है तो जो कंप्लीट बर्डन होगा टैक्स का वो या तो सेलर पर पड़ेगा या बायर पर पड़ेगा। But between these two extreme tax incidence varies continuously from perfectly inelastic supply perfectly elastic demand. But सिर्फ यही दो कंडीशन नहीं होती, इसके साथ में perfectly inelastic supply perfectly elastic demand भी होती है। तो seller assume the entire burden of tax to perfectly elastic supply. अगर परफेक्टली इलास्टिक सप्लाई है तो सेलर के ऊपर पूरा बर्डन आएगा, और अगर परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड आएगी तो बायर को पूरा बर्डन, अ, बेयर करना पड़ेगा, ठीक है। फिर आएगा आपका फोर्थ के बी पार्ट का आंसर। इसमें आईसी कर्व से रिलेटेड कोई क्वेश्चन था तो देखिए इसका answer, IC curve is curve shows the combination of goods which give same level of satisfaction to consumer, so then an individual is indifferent. IC curve क्या होता है? ये एक कर्व होता है जो शो करता है कॉम्बिनेशन ऑफ गुड्स जो कि एक कंज्यूमर को सेम लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन देते हैं। एमआरएस क्या होता है? MRS is rate at which consumer is willing to give up commodity X for one more unit of commodity Y. MRS का मतलब होता है मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन, मतलब वो रेट जिस, वो रेट जब एक कंज्यूमर किसी एक गुड्स की ज़्यादा कमोडिटी को कंज्यूम करने के चक्कर में दूसरे गुड्स की जो कमोडिटी है उसे कम कर देता है, वो कहलाता है MRS. He try to maintain same level of satisfaction, और इसमें क्या होता है, सेम लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन रहता है। When MRS is zero, जब एमआरएस जीरो होती है तो it implies that consumer can not give up one good for another. अगर एमआरएस जीरो है तो ये होता है कि कंज्यूमर को एक गुड्स के लिए दूसरे गुड को सेक्रीफाइस नहीं करना चाहता। Therefore the IC curve will be straight line parallel to horizontal axis और वर्टिकल एक्सिस। तो आईसी कर्व कैसा हो जाएगा, या तो एक स्ट्रेट लाइन हो जाएगी, चाहे तो हॉरिजॉन्टल एक्सिस के पैरेलल चाहे वर्टिकल एक्सिस के पैरेलल, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, ठीक है। फिर आएगा आपके सामने फिफ्थ के ए पार्ट का कौन आंसर। तो the concept of indifference curve applied to trade off in any household choice including labour leisure choice. जो इंडिफरेंस कर्व का कंसेप्ट है वो सभी पर अप्लाई होता है, चाहे हाउस होल्ड हो चाहे, और उसमें हम इंक्लूड किसे भी करते हैं, लेबर लीजर एक चॉइस, ये एक चॉइस है कि इंडिफरेंस कर्व में उसे भी हम इंक्लूड करते हैं। तो in labour leisure choice each indifference curve shows combination of leisure and income that provide a certain level of utility. Labour leisure choice में क्या होता है, इंडिफरेंस कर्व क्या शो करता है कि किसी एक मतलब लीजर का और इनकम का कॉम्बिनेशन शो करता है जो कि हमें सेम लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन देते हैं। The greater the amount of sacrifice of leisure there is, that is greater the amount of work done, the greater income an individual earn. जितना कोई इंडिविजुअल लीजर का सेक्रीफाइस करेगा उतनी ही उसकी ज्यादा काम करेगा और उतनी ही उसकी ज्यादा इनकम होगी।
Leisure can time used for resting, sleeping, playing etcetera. Leisure क्या होता है? जो हम टाइम यूज करते हैं किस चीज में, रेस्टिंग में, स्लीपिंग में और प्लेइंग में, वो कहलाता है leisure. Income represent purchase power capable of being used to buy goods and services. Income क्या होती है? परचेजिंग पावर किसी पर्सन की जो कि क्या गुड्स खरीदने के लिए हेल्प करती है। The curve between income and leisure is downward to right and convex to origin. जो कर्व बनता है इनकम एंड लीजर का वो कैसा बनता है? डाउनवर्ड टू राइट की तरफ डाउन, डाउन होता है और कॉन्वेक्स होता है ओरिजिन के। इसे हम ट्रेड ऑफ कर्व भी कहते हैं। फिर आएगा आपके सामने सेवंथ के बी पार्ट का आंसर। ये क्या है? तो अकाउंटिंग प्रॉफिट और इकोनॉमिक प्रॉफिट के बीच में डिफरेंस बताना था। अकाउंटिंग प्रॉफिट क्या होता है? वो प्रॉफिट जिसमें हम टोटल इनकम में से सिर्फ एक्सप्लिसिट कॉस्ट को डिडक्ट करते हैं और जो हमें प्रॉफिट मिलता है वो कहलाता है अकाउंटिंग प्रॉफिट। इस अकाउंटिंग प्रॉफिट को हम अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड करते हैं। फिर आएगा इकोनॉमिक प्रॉफिट क्या होता है? इकोनॉमिक प्रॉफिट वो प्रॉफिट नेट प्रॉफिट होता है जिसमें हम टोटल इनकम में से एक्सप्लिसिट प्लस इम्प्लिसिट दोनों टाइप की कॉस्ट को डिडक्ट करते हैं, वो कहलाता है आपका इकोनॉमिक प्रॉफिट। ये फॉर्मूले दे रखे हैं दोनों के, अकाउंटिंग के भी इकोनॉमिक के भी। Accounting profit will be higher because they, फिर हमें क्वेश्चन था कि कौन सा प्रॉफिट इनमें से हायर होता है, तो अकाउंटिंग प्रॉफिट हायर होगा क्योंकि उसमें से सिर्फ एक्सप्लिसिट एक्सपेंसेस को डिडक्ट किया जाता है, जबकि इम्प्लिसिट जो प्रॉफिट होता है वो इकोनॉमिक प्रॉफिट होता है, उसमें एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट दोनों कॉस्ट को डिडक्ट किया जाता है। अकाउंटिंग प्रॉफिट निकाला है हमने, ये देखिए वन लाख में से सिर्फ थर्टी थाउजेंड माइनस करें, उसमें सिचुएशन न्यूमेरिकल दिया गया था तो सेवेंटी थाउजेंड का अकाउंटिंग प्रॉफिट आया और इकोनॉमिक प्रॉफिट आया है सिक्सटी थाउजेंड का, ठीक है। तो देखिए दोस्तों ये हैंगे अभी तक जो पार्ट वन में जितने क्वेश्चन मैंने करवाए हैं उन सभी के ये कंप्लीट सॉल्यूशंस हैं। मे बी ये आप लोगों के लिए यूजफुल रहे होंगे, आप लोगों को पसंद आए होंगे। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में आगे के कंटेंट के साथ, इसके पार्ट टू के साथ। तब तक के लिए आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.